हेलो एवरीवन, इस video में हम बात करेंगे एज ए फ्रेशर आप L&T में कैसे ज्वाइन कर सकते हो। एंड अगर आपका कैंपस प्लेसमेंट हो चुका है L&T में, देन आपको offer letter कब मिलेगा, मेडिकल टेस्ट कब होगा, पूरा ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या होगा, orientation कब होगा, लोकेशन कहाँ पे दिया जाएगा, कौन सा आईसी में आपका देगा, ये सारे चीज़ के बारे में पूरा डिटेल्स में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं उनका डाउट दूर करता हूँ जो लोग कॉमेंट कर रहे हैं कि मुझे L&T में ज्वाइन जॉब करना है एज ए फ्रेशर, तो कैसे अप्लाई करना है। तो देखो, L&T में जॉब जो होता है वो कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू मैक्सिमम होता है। कभी-कभी वो लोग ऑफ कैंपस भी रिक्रूट करता है depending on the vacancy. Off campus recruitment जो है वो हर साल नहीं आता है, वो 2022 में एक बार आया था, 23 में नहीं आया था, 24 में आ भी सकता है। ये डिपेंड करता है कि कितना वैकेंसी है, ठीक है, तो उसके ऊपर डिपेंड करके वो लोग ऑफ कैंपस में रिक्रूट करता है। मोस्टली वो लोग ऑन कैंपस करता है, tier 2, tier 3, tier 1 colleges में जाता है एंड फ्रेशर टैलेंट को रिक्रूट करता है। अब मैं बात करता हूँ जो लोग का selection L&T में हो गया है तो उन लोगों का offer letter कब मिलेगा, मेडिकल टेस्ट हो गया है तो उसका रिपोर्ट कब मिलेगा, joining कब होगा, लोकेशन कब होगा, orientation कब होगा, कहाँ होगा, ये सारा चीज़ मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो देखो, पिछले video में हम बात किया था मेडिकल टेस्ट के बारे में। मेडिकल टेस्ट का जो रिपोर्ट है आपको नहीं मिलता है, दिया जाता है L&T को। अब L&T क्या करता है, पूरा वेरिफिकेशन के बाद आपके पास एक मेल करेगा अराउंड मार्च, मेरा जो हुआ था अराउंड मार्च में आया था। तो मार्च महीने में मेरे पास एक मेल आया था वेलकम टू L&T। मुझे एक ऐप दिया गया था RAPL करके, वहाँ पे कुछ क्विजेस, कुछ कंपटीशन टाइप का कुछ होता है। उसमें क्या रहता है कि L&T के बारे में आपको बताया जाता है, उसके बारे में कुछ क्विजेस होता है, जैसे कि L&T क्या क्या बनाया, इंडिया में कुछ बड़ा कुछ बनाया गया है वो किसने बनाया, L&T को क्या अवार्ड मिला, ग्रेट प्लेस टू वर्क, ये सारा जो चीज़ है मीन्स L&T के बारे में आपको बताने के लिए, अवेयर रखने के लिए वो क्विजेस किया जाता है। इस क्विजेस का ऐसा कुछ सीन नहीं है कि आपको मीन्स जॉब नहीं मिलेगा या फिर क्वालिफाई करना ही होगा, ऐसा कुछ चीज़ नहीं है। लेकिन अगर आप इसमें टॉप करते हो तो L&T की तरफ से कुछ गिफ्ट आपको मिलता है जब orientation होता है तब। तो ये सारा प्रोसेस होने के बाद मार्च महीने में आपके पास ये सब क्विज वगैरह होते रहेगा, ये सब बहुत लंबा क्विजेस वगैरह होते रहता है, ठीक है, कुछ लेवल होता है उसमें। तो होने के बाद आपका जो joining होता है, joining offer letter जो होता है, मेरा आया था अराउंड जून में, जून का फर्स्ट वीक में, आई थिंक फर्स्ट जून में मेरे पास मेल आया था कि टी शर्ट का साइज मांगा था वो लोग, क्योंकि orientation में वो लोग टी शर्ट गिफ्ट करना था, तो हर एक का साइज वो पूछ लिया था टी शर्ट का। फिर नाइन्थ जून को आई थिंक वो लोग मेल किया था कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए। सिक्स सेमेस्टर तक रिजल्ट मेरे पास था, सेवन सेमेस्टर का भी आ गया था, लेकिन एट्थ सेमेस्टर जस्ट हुआ था तो उसका रिजल्ट मेरे पास नहीं था। तो यहाँ पे आपका भी सेम केस होगा। तो आप क्या करना, जितना भी रिजल्ट आपके पास है वो अपलोड कर दो, एंड जो नहीं है वो आप बाद में भी अपलोड कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपके पास फिर से एक मेल आएगा अराउंड एक हफ्ता बाद, लगभग बीच में आया था, जून का बीच में, सिक्सटीन जून आई थिंक। तो वहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स दिया गया था कि आपको इस डेट पे इस जगह पे आना है, आप सभी का orientation प्रोग्राम होगा। Orientation मीन्स आपको कुछ अच्छा होटल में रखा जाएगा, अच्छा अच्छा खाना खिलाया जाएगा, कंपनी का सीनियर पर्सन आएंगे, जो सीईओ साहब है वो भी आएंगे, कुछ स्पीच देंगे, कंपनी के बारे में बताएंगे, उन लोगों का जर्नी के बारे में बताएंगे, ताकि आपका एक ओवरव्यू आ जाए कि आपका फ्यूचर L&T में कैसे रहने वाला है। तो ये सब orientation में होता है। तो orientation के लिए मेरा पूरा डिटेल्स मेल में आ गया था लगभग जून में ही, एंड offer letter भी आ गया था। तो मेरा जो orientation हुआ था वो हुआ था चेन्नई में। लगभग जितना भी कैंडिडेट है इंडिया का, या तो चेन्नई में बुलाया जाता है या फिर मुंबई में बुलाया जाता है। तो हम लोगों का जो बैच था, कुछ लोगों को मुंबई में, कुछ लोगों को चेन्नई में बुलाया गया था। देन हम लोग गए जुलाई को, जुलाई का फर्स्ट वीक में वहाँ पे गए। वहाँ पे अच्छा अच्छा होटल में रखा गया, खाना खिलाया गया, वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस विजिट कराया गया, L&T का जो भी है हेडक्वार्टर वगैरह है। एंड वहाँ पे कुछ इवेंट करवाया गया, थोड़ा मोड़ा गेम उम गेम उम हुआ एंड कुछ बेसिक सा प्रोग्राम हुआ, चिल मारा गया था बेसिकली। एक हफ्ता दस दिन वही था एंड कुछ स्पीच वगैरह दिए थे सीनियर पर्सन सब। एंड देन वहाँ पे आईसी डिवाइड हो गया था। आईसी मतलब L&T एक बड़ा कंपनी है, उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट सब डिवीजन है, ठीक है। कोई डिफेंस में काम कर रहा है, कोई हाइड्रोकार्बन में काम कर रहा है, कोई पावर प्लांट वगैरह ये सब बना रहा है। तो डिफरेंट डिफरेंट जो भी आईसी है, जैसे कि राम मंदिर बनाया गया तो कंस्ट्रक्शन जो अलग से है, बिल्डिंग फैक्ट्रीज अलग से है, तो डिफरेंट डिफरेंट जितने भी आईसी है, मीन्स डिवाइडेड डिवाइडेड पार्ट है L&T के अंदर, वहाँ पे आपका डिवीजन करा जाता है कि आप इस आईसी में काम करोगे, ये उस आईसी में काम करेगा, तो ये डिवाइड करा दिया जाता है। उसके बाद क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट आईसी जो है अपना अपना कैंडिडेट को लेकर अपना मेन सेंटर में आ जाता है। तो अपना अपना हेडक्वार्टर में लाने के बाद आपको लोकेशन दे दिया जाएगा कि बाबू आप यहाँ पर काम करोगे, आपका इस लोकेशन है, आपका उस लोकेशन है, ये सब बताया जाएगा। मेनली तीन तरीके का पोस्टिंग होता है। एक होता है आपका साइट जॉब। साइट मतलब जहाँ पे प्रैक्टिकली काम होता है, प्रैक्टिकली मीन्स जहाँ पे एग्जीक्यूट होता है, जो प्रोजेक्ट है उसका एग्जीक्यूशन जहाँ पे होता है, आप प्रैक्टिकली विजुअलाइज कर पाओगे कि यहाँ पे एक्चुअली हो क्या रहा है। या फिर आपको कुछ फैक्ट्रीज में दिया जा सकता है, यानी जहाँ पे मशीन वगैरह बन रहा है, ठीक है, L&T का खुद का मशीन है तो वहाँ पे बन रहा है, मैन्युफैक्चर हो रहा है, वहाँ पे पोस्टिंग दिया जा सकता है। या फिर आपको हेडक्वार्टर में ऑफिस में पोस्टिंग दिया जा सकता है। ऑफिस मतलब जहाँ पे मेनली डिजाइन वगैरह होता है, मीन जो भी प्लांट होगा उसका तो डिजाइन कोई करेगा, कोई इंजीनियर उसका डिजाइन करेगा, तो वो जो जॉब है ऑफिस का वो दिया जा सकता है। तो ये तीन तरीके का पोस्टिंग होता है, तीनों का तीनों ही अच्छा है। अब हम बात करते हैं इसका लोकेशन आपको कैसा पता चलेगा कि कहाँ पे लोकेशन आपको मिलने वाला है। तो L&T का जो एचआर है, जो हेड पर्सन है, वो लोग ये ट्राई करते हैं कि आपका जहाँ पे लोकेशन आपका घर है उसके आसपास आपको देने का वो लोग ट्राई करेंगे। अगर कोई ऑप्शन नहीं बचा देन आपको दूर जाना पड़ सकता है, लेकिन मोस्टली वो लोग ट्राई करते हैं कि आसपास के स्टेट में कम से कम आपका लोकेशन दे दिया जाए। तो ये उनका स्ट्रेटेजी होता है। ये था पूरा डिटेल्स। आई होप आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। थैंक यू, नमस्ते, जय हिंद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।